चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पढ़ेंगे मफ़ऊल का बयान। मफ़ऊल इंग्लिश में बोलते हैं इसको ऑब्जेक्ट, मफ़ऊल। देखिए सबसे पहले हम हाफ हाफ मिसालें पढ़ेंगे फ़ेल फ़ाइल की ओनली। समी अल वलदु, लड़के ने
सुना।
सुना। कौन कौन सी तरकीब है? सिंपल है ना, फ़ेल फ़ाइल पढ़ चुके हैं ना हम।
फेल फ़ाइल।
बिल्कुल जी।
हाँ ठीक है। उससे नीचे वाली मिसाल पढ़ते हैं, यक़रअ तिलमीज़ु, फ़ेल फ़ाइल। क्या वो होगा तर्जमा?
यकरऊ पढ़ता है।
लड़के ने
पढ़ता है तालिब इल्म।
शागिर्द पढ़ता है।
पढ़ता है शागिर्द या तालिब इल्म, ठीक है, फ़ेल फ़ाइल। खलक़ल्लाहु,
पैदा
पैदा किया
अल्लाह ने
किया
अल्लाह ने।
पैदा
ने।
पैदा किया अल्लाह ने, सिंपल है फ़ेल फ़ाइल। याबुदुर रजुलु,
इबादत करता है। याबुदु आदमी।
करता है आदमी।
इबादत करता है आदमी या मर्द, फ़ेल फ़ाइल। अकल खालिदुन, नॉर्मल है फ़ाइल, फ़ेल फ़ाइल।
खाया खालिद।
हामिद ने खाया, खाया खालिद ने।
खाया खालिद ने।
शरीबत फातिमा तो नॉर्मल फ़ेल फ़ाइल है, फातिमा ने पिया, पिया,
किया।
पिया।
ठीक है। तो फे इसको बोलते हैं फ़ेल फ़ाइल, जिसने काम किया होगा। अब आगे मिसाल के तौर पर लड़के ने सुना, क्या चीज़ सुनी, तो जाहिर सी बात है अगर अजान सुनी तो अजान का वर्ड हम आगे बढ़ा रहे हैं, तो देखिए हमने अजान का वर्ड आगे बढ़ाया है, ठीक है। तालिब इल्म पढ़ता है, क्या पढ़ता है, तो जाहिर सी बात है हमें उसको मेंशन करना है, तो हमने किताब के बारे में बताना था, तो हमने अल किताब अलिफ लाम के साथ लिख दिया है। खलक अल्लाह, अल्लाह ने पैदा किया, भाई क्या चीज़ पैदा की उसको मेंशन करना है ना, क्या चीज़ पैदा की, तो आसमान को बताना था कि आसमान को पैदा किया, तो आगे आसमान की अरबी लिख दी। आदमी इबादत करता है, भाई किसकी इबादत करता है, तो बताना था, तो आगे अल्लाह लिख दिया। आगे खाना, भाई खाया, खालिद ने खाया, क्या खाया ये बता रहे थे, तो आगे ताम लिख दिया। और फातिमा ने पिया, तो क्या चीज़ पी उसको हम बता रहे थे, तो हमने उसके बाद वो लिख दी। नरगिस माइक बंद कर लो, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए जो जो भी वर्ड हमने एक्स्ट्रा बढ़ाए हैं, तो इन सबको अरबी में क्या कहते हैं? मफूल कहते हैं। क्या बोलते हैं इनको?
मूल।
मफूल बोलते हैं। क्या चीज़ सेम दिख रही है इन सब, इन आपको इन सब में बताना।
ज़बर
इस पे फतहा है।
हाँ जब ज़बर जो है वो एकदम आपको सेम दिख रहा है कि जो भी चीज़ हमने आगे बढ़ाई है, जो भी चीज़ सुनी होगी, जो भी चीज़ पढ़ी होगी, जो भी चीज़ पैदा की होगी, जिसकी भी इबादत की होगी, जिसको भी खाया होगा, जिसको भी पिया होगा, उस पर क्या रहेगा?
मंसूब।
उस पर ज़बर आएगा। ठीक है?
मंसूब रहेगा वो।
यही ज़बर डिफरेंट ये डिफरेंस करता है दोनों में, किन किन में? लड़के में और अजान में। समझ रहे हो? ये पेश और ज़बर ही क्या बताएगा कि किसने किसको सुना या किसने किसको मारा। देखिए मसलन यहाँ पर तो नॉर्मल है कि भाई अलवलदु लड़का ही सुन सकता है, अजान को ही सुन सकता है, उल्टा तो नहीं हो सकता कि अजान ने सुन लिया होगा हामिद को, क्योंकि ये तो नॉर्मल चीज़ है। इसके बरखिलाफ अगर वैसी मिसाल आ गई, मिसाल के तौर पर कत्ल मलिक मलिकुर रजुला है, तो यहाँ तो तो देखिए यहाँ पर तो आपको ऐसा हो कि ऐसा हो सकता ना, हो सकता है भाई आदमी ने मार दिया हो बादशाह को। यहाँ पर ज़रूरी थोड़ा है कि बादशाह ने आदमियों को मारा हो, बल्कि तो यहाँ पर क्या चीज़ हमें बता रही कि बादशाह ने मारा और आदमी को ही मारा?
एराब बताएगा उसकी पोजीशन।
ये एराब बता रहा है, ये पेश बता रहा है बादशाह ने मारा, ये ज़बर बता रहा है कि जो है आदमी को मारा। मिसाल के तौर पर ज़रबा खालिदुन हामिदन, अब इन दोनों में हर एक दूसरे को मार सकता है, मारने की जो है सलाहियत रखता है, लेकिन क्या चीज़ बता रही है किसने मारा? खालिदुन का पेश बता रहा है कि खालिद ने मारा। हामिदन के दो ज़बर बता रहे हैं क्या कि
हामिद को मारा।
हामिद को मारा गया।
मफऊल है।
तो सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ डिफरेंस पैदा करती है। मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिर्फ ज़बर और पेश ये बताएगा कि फ़ाइल कौन है और मफ़ऊल कौन है। तरतीब बिल्कुल मैटर नहीं करती, आप समझ रहे हैं? तरतीब जो है इसमें तरतीब बिल्कुल मैटर नहीं करती। तरतीब का मतलब मिसाल के तौर पर ज़राबा खालिद हामिदन है, मैं ज़राबा खालिद हामिद के मैं कर दूँ ज़राबा है हामिदन खालिदुन, अगर मैंने तरतीब तो चेंज कर दी ना, कैसे की चेंज बताना? हामिद को मैं कहाँ ले आया? पहले ले आया, और खालिद को मैं कहाँ ले आया?
ले।
बाद में ले गया। तो फिर लेकिन फिर भी ट्रांसलेट क्या हो रहा है बताओ इसका? ज़राबा ज़राबा हामिदन खालिदुन का
यही होगा। हामिद ने खालिद को मारा।
हाँ
खालिद ने हामिद खालिद ने हामिद को मारा।
भाई बात वही रह गई ना सेम बिल्कुल। कुछ फ़र्क थोड़े आया है।
जी।
क्यों? क्योंकि भाई ये पेश बताएगा किसने मारा। ये ज़बर बताएगा किसको मारा। ये ज़बर तो हमने हामिदन पे ही लगा रखा है ना। ये तो हमने खालिद को नहीं दिया ना ज़बर। तो अरबी में तरतीब मैटर नहीं करती है कि जो भाई हामिद पहले आ गया है तो हामिद ही ने हंड्रेड परसेंट मारा होगा। जैसे इंग्लिश में करती है। भाई इंग्लिश में वो करती है मैटर। मिसाल के तौर पर ये रहा, जैद किल्ड हामिद। जैद ने हामिद को मारा। तो फ़र्स्ट जैद आ गया तो ज़ाहिर सी बात है जैद ही ने मारा। अगर आप उल्टा कर दोगे हामिद किल्ड जैद तो बिल्कुल ये तर्जमा नहीं हो सकता इंग्लिश में कि भाई जो है जैद नहीं हामिद को मारा। भाई उल्टा हो जाएगा एकदम, हामिद ने मार दिया जैद को। लेकिन अरबी में ऐसा नहीं है। अरबी में जो है क्या मैटर करता है?
पेश जबर।
ज़बर और पेश मैटर करता है, ठीक है? जैसे कुरान में मिसाल है वो इजिब तला इब्राहिम रब्बुहु इजिब तला इब्राहिमा। अब देखिए यहाँ पर इब्राहिम को आजमाया ना, किसने आजमाया? रब्बुहु, उनके रब ने।
उसके रब ने।
हाँ अभी अगर अगर आप ये सोचो कि भाई तला आजमाया इब्राहिम इब्राहिम ने तो भाई इब्राहिम पे तो पेश नहीं है जो आप तर्जमा कर रहे हो कि इब्राहिम ने आजमाया। ये कुरान में है ये, वो समझ रहे हो? वह तला इब्राहिम रब्बो तो वहाँ पर भी देखो ये मफूल कहाँ हुआ है? पहले आया हुआ है। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ मफूल मफूल फ़ाइल से पहले भी आ सकता है। मफूल फ़ाइल से पहले भी आ सकता है और उस पर अगर ज़बर है तो वो मफूल ही रहेगा। अगर आपने उस पर ज़बर रहने दिया ना जो का तू तो वो क्या रहेगा? वो मफूल ही रहेगा, वो फ़ाइल बन ही नहीं सकता। हाँ अलबत्ता अगर आपने उसकी हरकत ही चेंज कर दी, है तो फिर क्या होगा? वो फिर तो एकदम बन जाएगा, मफूल बन जाएगा। हरकत चेंज करना मतलब ये है उसकी पोजीशन चेंज कर दिया आपने पूरी। पोजीशन का मतलब सिर्फ़ एराब ही होता है, समझ रहे हो? आपने उसका एराब चेंज कर दिया, उसकी जो जो पोजीशन थी वो छीन ली। ठीक है, ये समझ में आया? तो यहाँ पर देखिए सब में क्या है? सब में ज़बर आया हुआ है, सब में ज़बर है। अत्ताम, इसको भी आप नकिरा ला सकते हैं। अल किताब को आप क्या कर सकते हैं?
किताबन।
किताबन कर सकते हैं, लेकिन तर्जमा फिर क्या होगा?
किताब
कोई किताब।
एक किताब या कोई किताब,
एक किताब।
एक किताब
एक किताब या कोई किताब। तो फ़ाइल में भी आपके पास ऑप्शन है मारिफा नकरा लाने का, और मफऊल में भी आपके पास है जो है ऑप्शन मारिफा नकरा लाने का।
मफ़ऊल
आप दोनों को मारिफा कर लो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे कतला मलिकुन रजुलन, बस ट्रांसलेट जो है अच्छा होना चाहिए। क्या तर्जमा होगा?
कत्ल किया बादशाह ने एक आदमी को।
एक बादशाह ने, इसको भी तो नकिरा ला रखा है ना।
एक बादशाह।
कत्ल किया एक बादशाह ने एक आदमी को। अगर मैं कह दूँ कतल मलिकुन अर्रजुला, क्या तर्जमा होगा?
बादशाह ने एक आदमी कत्ल किया।
एक बादशाह ने कत्ल किया आदमी को।
आदमी।
एक बादशाह ने कत्ल किया आदमी को। अगर मैं कह दूँ कतल मलिकुर रजुला, फिर फिर क्या तर्जमा होगा?
ने कत्ल किया आदमी को। बादशाह ने कत्ल किया एक आदमी को।
कत्ल किया बादशाह।
ठीक है, अगर मैं कहूँ
नहीं।
हेलो।
कतल मलिकु रजुलन,
बादशाह ने कत्ल किया आदमी एक आदमी को।
एक आदमी को। देखो चारों अलग अलग हो गए ना,
जी।
चारों अलग अलग है, तर्जमा सबका क्या है? अलग अलग है, थोड़ा थोड़ा सा क्या है? अलग अलग है, थोड़ा थोड़ा सा, सिर्फ किस चीज़ से? मारिफा और नकिरा से। तो फाइल और मफऊल दोनों को नकिरा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ उस अगर नकिरा आ गया तो क्या होना चाहिए? वो नकिरा आदमी अगर कोई यूज़ करेगा तो इसीलिए यूज़ करेगा कि वो एक कहना चाह रहा है, वरना वो क्यों यूज़ करेगा भाई? वो करेगा ही नहीं, वो मारिफा ही लाएगा उसको नॉर्मल अगर उसे कहना हो। नकिरा लाए इसका मतलब वो कुछ ना कुछ कहना चाह रहा है। ठीक है, आई बात समझ में?
तो उस पे फतह चैन होगी दो फतह होंगी ना उस पे अगर हम उसको नकरा करेंगे मफूल को।
वो तो बिल्कुल, वो तो सबसे पहले मैं बता चुका कि अगर अलिफ लाम नहीं होगा तो तनवीन होगी। अब तनवीन दो ज़बर की को भी बोलते हैं, दो ज़ेर को भी, दो पेश को भी, तनवीन तो उसको बोलते हैं ना।
जी। लेकिन मंसूब होगा ना मफूल तो हमेशा दो जबर ही होगा फिर।
हाँ, मफऊल हमेशा दो ज़बर ही होगा, और दो दो ज़बर को एक अलिफ चाहिए होता है।
ओके।
ठीक है, दो ज़बर को आप कैसे लिखेंगे? ज़ईदन, ऐसे ऐसे बिल्कुल नहीं लिखोगे, ज़ईदन अलिफ चाहिए होता है ऐसे, ज़ईदन समझ, किताबन ऐसे, रजुलन ऐसे, अलिफ चाहिए होता है। ठीक है, कुरआनन ऐसे, ठीक है, कुरआनन अलिफ चाहिए होता है दो ज़बर को, सिवाय गोलता के, उसमें अलिफ की ज़रूरत नहीं है। जैसे मुअल्लिमतन, मुअल्लिमतन गोलता है ना, इसमें अलिफ की ज़रूरत नहीं है। इसमें कैसे लगाओगे अलिफ बताओ? लगेगा ही नहीं, अलग, ये देखो अलग हो जा रहा है।
तो मुअल्लिमतन, ठीक है? तो गोलता में नहीं लगता अलिफ। देखिए, ये जो मैंने आपको बताई है कि तरतीब बिल्कुल भी वो नहीं करती मैटर अरबी में। तो इसीलिए कुरान में देखिए कुरान में आता रहता है कि वो ज़बर और पेश ही मैटर करता है। मिसाल के तौर पर कुरान में एक आयत फ़ासा फ़िरऔ रसूला।
रसूला।
आया है ना? आसा यासी का मतलब नाफरमानी करना। नाफरमानी की किसने?
फिरौन ने रसूल
फिरौन ने रसूल की। क्या चीज़ बता रही है कि फिरौन ने नाफरमानी की?
पेश बता रहा।
का पेश बता रहा फ़ाइल है।
पेश बता रहा है। क्या चीज़ बता रही है कि रसूल की नाफरमानी की गई?
ज़बर।
ज़बर बता
ज़बर बता रहा है, बिल्कुल सही। इसीलिए आपने देखा होगा बाज़ कुरान में इस आयत के सामने क्या लिखा रहता है?
एहतियात।
एहतियात।
एहतियात लिखा रहता है। वो क्यों लिखा रहता है? वो इसलिए लिखा रहता है कि उन्हें पता है कि हाफिज़ कुरान जो होगा या जो मौलाना होंगे या जो नमाज़ पढ़ाने वाले होंगे या कोई भी हो तो ज़ाहिर सी बात है वो उल्टा तो याद नहीं कर सकता। फ़ासार फ़ासर रसूल फ़िरऔन, फ़ासर रसूल फ़िरऔना। भाई इतना तो चेंजिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन हाँ इतनी चेंजिंग ज़रूर हो सकती है, वो फिरऔन को क्या पढ़ सकता है? वो फिराउ वो फिरऔन ना, वो फिरऔन ना पढ़ सकता है, इसको ज़बर पढ़ सकता है वो।
फिरऔन रसूलु।
और रसूल को वो क्या पढ़ सकता है? जल्दी जल्दी में और रसूल पढ़ सकता है।
रसूलु। रसूल।
ले तो अगर ऐसे ही हो गया तो क्या हो जाएगा तर्जमा?
रसूल ने फिरौन की नाफरमानी की।
नौजुबिल्ला रसूल ने फिरौन की नाफरमानी की, ये हो जाएगा तर्जमा एकदम। तो तर्जमा पलटने के लिए ज़रूरी नहीं है आप कहाँ, आप फिरौन को कहाँ ले जाओ, बाद में ले जाओ, और रसूल को कहाँ लाओ, पहले लाओ, उसकी ज़रूरत नहीं है।
आगे। पीछे।
सिर्फ किस चीज़ से तर्जमा चेंज हो जाएगा? ज़बर से और और पेश से, ठीक है।
ज़बर पेश
तो इसलिए लिखा रहता है एहतियात करो भाई। एक और एक और आयत में लिखा रहेगा फ़ासा आदम रब्बहू, है ना, फ़ग़वा, इसके सामने भी एहतियात लिखा हुआ होगा।
नीचे।
यहाँ पर भी वही आसा नाफरमानी की, आदमु
आदम।
आदम अलैहिस्सलाम ने बात नहीं मानी, रब्बहू
आदम अपने रब की।
अपने रब की। यहाँ भी आदमी क्या गलती कर सकता है बताओ?
इसके
आदमू को क्या पढ़ सकता है? आदमा, और रब्बहू को क्या पढ़ सकता है? रब्बहू। अगर ऐसे पढ़ते क्या तर्जुमा हो जाएगा?
अल्लाह ने नऊज़ुबिल्लाह आदम अलैहिस्सलाम की नाफरमानी।
हाँ नौजुबिल्ला आदम। भाई माइक बंद करो, किसका माइक है? बहुत आवाज़ आ रही है।
कि नौज़ुबिल्लाह हज़रत जो है अल्लाह ने, उसके अल्लाह ने जो है आदम की जो है वो नाफरमानी की, बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। तो यही चीज़ होती है ये फ़ैल की और सॉरी फ़ाइल की और मफूल की, ठीक है। इब्तला इब्राहीम रब्बू, यहाँ पर मैंने एक मिसाल आपको दी है। यहाँ पर अगर आप उल्टा कर दोगे इब्राहीम रब्बहू, आप आप ये सोचोगे फ़ैल के बाद तो वो आता है, फ़ाइल आता है, तो भाई ज़रूरी नहीं वो फ़ाइल मफूल दोनों क्या होते हैं, वो आगे पीछे होते रहते हैं, ठीक है। उर्दू में भी होता है ना, उर्दू में भाई मिसाल के तौर पर आप जो है फोकस जिस जिस बात पे होता है तो आदमी उसी को उसी को क्या करता है, पहले बताता है। भाई मिसाल के तौर पर किसी ने पूछा ये यहाँ से सेब कहाँ गया, मिसाल के तौर पर फ्रिज में सेब रखा हुआ था कि सेब कहाँ गया, तो आप क्या बताओगे कि सेब तो जो है भाई ने खा लिया, सेब तो भाई ने खा लिया। तो यहाँ पर सेब पे फोकस कर रहे हैं ना कि भाई सेब की बात चल रही है तो सेब को पहले ले आए। और अगर ये पूछो कि भाई जो है ये भाई सेब किसने खाया, तो आप क्या बताओगे कि भाई भाई ने खाया सेब तो भाई ने खाया, तो फिर भाई को बता दोगे आप पहले। तो ये तो ये बलागत का टॉपिक होता है हमारा, बलागत इसको बोलते हैं बलागत, कि आप क्या चीज़ पहले लाते हैं क्या चीज़ बाद में लाते हैं, ये हम बलागत में इंशाअल्लाह सीखेंगे अगर आप अगर जो है जीते बचते रहे तो, ठीक है। तो अभी तो खाली यही याद करो, नॉर्मल जो तरीका है वो क्या है, फ़ेल फ़ाइल मफूल। बट फ़ेल भी जो है फ़ेल तो हमेशा पहले आएगा, उसके बाद मफूल भी हो सकता है और फ़ाइल बाद में भी हो सकता है। पहचान कैसे होगी? पेश से और ज़बर से। बस पेश चाहे आपको पांच लाइन बाद लिखा हुआ मिले, वो तब भी फ़ाइल का तर्जमा कहाँ से निकल के आएगा, वो वहीं से निकल के आएगा। मिसाल के तौर पर ज़रबा मारा, तो ज़रबा के बाद अगर आपको मिल रहा है हामिदन, खालिदन, राशिदन, सबका क्या तर्जुमा हो रहा बताओ?
मफ़ऊल ही हो रहा है।
मंसूब है मफूल।
ये तीनों मफूल है, मतलब हामिद को मारा, खालिद को मारा, राशिद को मारा, किसने मारा इसमें तो कोई भी नहीं है ना तीनों में से।
हामिद को खालिद को राशिद
क्यों?
ज़ैदुन ज़ैद ने।
क्योंकि क्योंकि इनमें किसी पर भी पेश नहीं है, तो हम कैसे भाई खालिद से मरवा देंगे या या राशिद से मरवा देंगे? आगे कहीं जाके लिखा हुआ मिला ज़ैदुन, तब पता चलेगा अच्छा अच्छा ज़ैद ने मारा।
ने हामिद मारा खालिद मारा।
तो ज़रूरी नहीं है आपको फाइल कहाँ लिखा हुआ मिले, एकदम वहीं का वहीं बिल्कुल हलवा मिले, वहीं रखा हुआ एकदम, वो अगली लाइन में भी जाके मिल सकता है, बहुत दूर दूर भी मिल सकता है जाके। तो ढूंढना होता है कैसे, यार ज़रा बा फेल आ गया, फाइल तो होना चाहिए भाई, इसका फाइल कहाँ है? हामिदन ज़बर आ रहा है, हामिद को मारा, खालिदन ज़बर आ रहा है भाई, खालिद को भी मारा, और राशिदन इसको भी मार दिया, तीनों को भाई मारा किसने? तो आगे आगे इसमें कुछ और भी हो सकता है। मिसाल के तौर पर फिर सबाही, सुबह में, ये भी हो सकता है इसमें। और भी इसमें हो सकता है कि बिल आसा लाठी से मारा, बिल आसा लाठी से मारा, है? इसकी सिफत भी आ सकती है कि तेज़ लाठी से, छोटी लाठी से, लंबी लाठी से, इसकी, इसके आप इसके बारे में डिटेल भी बता सकते हैं। सुबह में टाइम भी आप ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर टाइमिंग ऐड कर लेंगे, लेकिन ज़ाहिर सी बात है फ़ाइल का तर्जमा तो फ़ाइल से ही निकलेगा ना, तो आपको ढूंढना पड़ेगा वो फ़ाइल कहाँ जा रहा है, ठीक है? तो ज़ैदुन आगे है तो फ़ाइल हो गया। ये बात समझ में? तो ये होता है फ़ैल फ़ाइल मफूल। हाँ तरकीब इसीलिए करवाते हैं, पहले के आप तरकीब करेंगे तो तर्जमा भी क्या होगा, सही होगा। तरकीब ही आपको याद नहीं है तो फिर तर्जमा एकदम क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा ना बिल्कुल। या फिर आप ऐसा कर दोगे, तरकीब कुछ और कर रहे हो, तर्जमा कुछ और कर रहे हो, ऐसे भाई ऐसा भी हो जाता है। हैं, तर्जमा तो सही कर रहे हो लेकिन वो तरकीब क्या है, वो तरकीब गलत बता रहे हो, ऐसा भी हो जाता है। मिसाल के तौर पर अगर मैं यहाँ पर कर दूँ समी अल वलदुल अजाना, अगर मैं इसका उल्टा कर दूँ समी अल वलदा अल अजानु, क्या तर्जुमा होगा?
अजान को लड़के ने सुना।
देखो अजान ने सुना लड़के को, भाई अजान को फाइल बना दिया ना मैंने, पेश लगा दिया, हाँ, और वलद को मैंने ज़बर दे दिया तो लड़के को सुना, अजान ने लड़के को सुना, तो वो हो जाएगा तर्जमा।
अजान ने लड़के को सुना। के
इसका ख़ास तौर से ख्याल रखा करें, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए मैंने कायदे लिख रखे हैं, ऊपर की मिसालों में गौर करें कुछ चीज़ें नई देखने को मिल रही हैं। मिसाल के तौर पर फ़ेल और फ़ाइल के बाद एक कलमे का इजाफा किया गया है, ठीक है, एक लफ्ज़ बढ़ाया था हमने, जो लफ्ज़ ये बता रहा है कि आदमी ने क्या काम किया, जैसे लड़के ने क्या चीज़ सुनी, अजान सुनी। तालिब इल्म क्या पढ़ रहा है, किताब पढ़ रहा है। अल्लाह ने क्या पैदा किया, आसमान पैदा किया। आदमी इबादत कर रहा है तो किसकी इबादत कर रहा है, अल्लाह की। खालिद ने खाया लेकिन क्या खाया, खाना खाया। फातिमा ने पिया, क्या पिया, पानी पिया। तो ये सब अल्फाज जो काम को बता रहे हैं कि करने वाले ने क्या काम किया, उसको अरबी में क्या बोलते हैं, मफऊल बोलते हैं, मफऊल। दोबारा गौर से देखें तो मालूम होगा हर एक मफूल पर क्या लगा हुआ है, ज़बर लगा हुआ है, ज़बर। बस मालूम होगा मफूल जब भी आएगा तो वो उस तो उस पर ज़बर ही आएगा। तो हम याद कर ले फ़ाइल मरफू होता है और मफूल मंसूब। मंसूब मतलब ज़बर वाला, जिस पर ज़बर हो, ठीक है, वो होता है।
मंसूब ज़बर
नीचे लिखे जुमलों पर एराब लगाएँ, फ़ेल फ़ाइल मफूल भी वाज़े करें। यहाँ पर देखिए मैंने मिसाल लिख रखी है, आपको एराब लगाना है, तर्जुम मतलब एराब मतलब ज़बर ज़ेर पेश लगाना है। सादा, ये न्यू वर्ड है यहाँ पर इधर लिखा हुआ है, सादा यसीदु शिकार करना, ठीक है।
शिकार करना।
हाँ तो अल मलिक पे क्या लगाओगे, ज़बर या ज़ेर?
पेश
पेश लगाओगे। और अल और अल असद पे क्या लगाओगे,
ज़बर।
ज़बर
पर ज़बर।
ज़बर लगाओगे, बिल्कुल सही। बस ऐसे ही होमवर्क करना है। ये इसकी प्रैक्टिस है किसकी, फेल की, फ़ाइल की, मफूल की। तर्जमा क्या करोगे, शिकार किया, किसने शिकार किया, मलिक पे पेश है तो बादशाह ने शिकार किया।
बादशाह ने
किसका शिकार किया,
शेर का।
इस पर हाँ
शेर
शेर का।
शेर का। बना बना किसको बोलते हैं? बना यबनी बनाना, ठीक है, ये रहा।
बनाना।
हाँ बनाया। इसहाक नाम है मस्जिद मस्जिद। यकरहू, करी है यकरहू बोलते हैं नापसंद करना। अल्लाह अल्लाह मुनाफिक मुनाफिक को बोलते हैं। ज़ारा बोलते हैं, ज़ारा यजूरू, ज़ियारत करना, विज़िट करना। अल-जामिया किसको बोलते हैं? यूनिवर्सिटी। आ चुका है सबसे पहले सबक में। अल-जामिया, ठीक है। खदमा खदमा यखदिमु, ये भी आ चुका था। खदमा खिदमत करना, खादिम खादिम को बोलते हैं। सरका सरका किसको बोलते हैं? सरका यसरिकु, चोरी करना।
चोरी करना।
चोरी करना।
सरका यसरिकु, इन यसरिक फ़क़द सरका अखुन लहू मिन क़ब्ल। सूरह यूसुफ में आया हुआ है। दोनों माजी मुज़ारे
चोर ने चोरी की।
माजी मुज़ारे दोनों हैं। इन यसरिक फ़क़द सरका।
लस्सू का क्या मीनिंग है?
अल लस्सु नहीं, अल अल्लिस्सु।
सरका लस्सू।
चोर ने चोर ने माल की चोरी की।
हाँ चोर ने चुराया माल को। अल्लिस्सु चोर, लिस्सुन। कज़ा यक़ज़ी बोलते हैं गुजारने को। कज़ा यक़ज़ी गुजारना। अन्नहारू बोलते हैं दिन। तो कज़ा ज़ैदुन अन्नहार। अन्नहार पे क्या आएगा? पेश।
ज़ैद ने पेश।
पेश नहीं आएगा, ज़बर आएगा, ज़बर। तला तला बोलते हैं तिलावत करना। तला यतलू तिलावत करना, ठीक है। बासा बासा भेजने को बोलते हैं, आ चुका है ये भी फेले मजूल जब पढ़ा रहे थे, ठीक है। तो ये होमवर्क कर लेना, नीचे वाला कर लेना। नीचे लिखे जुमलों के आगे मफऊल बढ़ाएं, मफऊल बढ़ाना है। मैंने क्या लिखा हुआ है? खाइल, खाली फेल और फाइल लिखा हुआ है।
फाइल।
आप मफऊल बढ़ाओगे तो मफऊल पे क्या लगाओगे? पेश या ज़ेर?
जबर।
ज़बर।
जबर।
ज़बर लगाओगे। तर्जमा भी लिख लेना, ठीक है। अकरमा का तर्जमा, अकरमा मतलब इज्जत करना, ठीक है। अकरमा इज्जत करना, तो इससे निकाल लेना। इज्जत करी, खालिद ने इज्जत करी, जिसकी इज्जत करवानी हो उसका नाम लिख लेना, समझ रहे हो। यफ्तहुल खादिमु, खादिम खोलता है, क्या खोलता है आगे लिख देना, बाकी सब पता है, है ना। फ़हीमा यफहमु समझने को बोलते हैं, समझना, ये रहा फ़हीमा यफहमु समझना, ठीक है। भाई मिसाल के तौर पर देखो, इसमें एक चीज़ याद करें, ज़रूरी नहीं है क्या कि अगर अकरम खालिदुन फ़ेल फ़ाइल ये मुज़क्कर हैं तो आगे जो मफूल आएगा वो भी क्या हो, मुज़क्कर हो।
ज़बर।
ऐसा तो कोई ज़रूरी नहीं है ना भाई। खालिद ने इज्जत की तो खालिद तो हर एक की इज्जत कर सकता है ना, मर्द की भी और, और औरत की भी, हैं। तो अगर आप ये बाउंडेशन लगा दोगे, ये पाबंदी लगा दोगे कि अगर फेल फाइल मुज़क्कर है तो मफूल भी क्या लाओगे, मुज़क्कर लाओगे, तो फिर तो कभी भी खालिद जो है वो किसी औरत की या अपनी बीवी की इज्जत ही नहीं कर सकता, उसके लिए कोई जुमला ही नहीं होगा अरबी में।
हैं? वो तो फिर तो मर्दों मर्दों की इज़्ज़त होगी। तो शोहर अपनी बीवी की नहीं कर सकता, इसका मतलब इज़्ज़त अकरमा, भाई क्योंकि अकरमा खालिद के बाद भाई ज़ाहिर सी बात है किसी मर्द का ही नाम लोगे तो ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, समझ रहे हो? तो ऐसे तो जैसे नकाहा, निकाह किया जईद जैद ने, अब ज़ाहिर सी बात है ये तो मुज़क्कर है ना, जैद ने निकाह किया, अब आगे क्या आपको वही लाना पड़ जाएगा मुज़क्कर कि किसी आदमी से निकाह किया, तो तो ज़ाहिर सी बात है अब आगे फातिमा ही लाना पड़ेगा या कुछ और ही लाना पड़ेगा।
नहीं। नहीं।
तो ये तो दिमाग भी हमारी कॉमन सेंस भी बता रही है क्या कि मफूल तो कुछ भी ला सकते हैं आप, समझ रहे हो? मफूल कुछ भी ला सकते हो।
और जमा भी ला सकते मौलाना अन्नासु अन,
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं? अगर अन्नासु नहीं लाओगे फिर आप दिमाग सोचो कि क्या खालिद लोगों की इज्जत नहीं कर सकता क्या? उसके लिए बहुत सारे खालिद लाने पड़ेंगे क्या? है?
जी।
मिसाल के तौर पर आपने दावत की, क्या नाम है आपका? है दाऊ, हाँ दात, दात कनीज, कनीज ने बुलाया, दावत की।
कनीस।
अब भाई अगर ये करे कि एक ही आदमी की दावत की तो खालिद नहीं करना पड़ जाएगा। भाई आप बहुत सारे लोगों की दावत कर सकती हो या नहीं कर सकती? कर सकते हैं ना, तो फिर उसको अरबी में क्या कहेंगे?
जी जी।
हम ये कहते हैं कि यार अरबी में तो नहीं आ पाएगा, वो बहुत सारी कनीज लानी पड़ेगी, ये सब सब मिल के, सब बहनें और सब जो है खाला मिल के तब करेंगे दावत, तब लोगों की दावत होगी। ऐसा तो है नहीं भाई अन्नासा कर दीजिए, जमा कर दीजिए। भाई दो की भी दावत कर सकते हो तुम या नहीं? तो दो भी आ जाएगा यहाँ पर। जब हम दो का पढ़ेंगे तस्निया कैसे बनाते हैं तो हम वो भी आपको सिखा देंगे। तो दो, एक, मर्द, औरत, बच्चा, कुछ भी हो, मफूल को कोई बहस नहीं है पीछे से, सिर्फ उसे क्या चाहिए? उसे तो ज़बर चाहिए। और चाहे आप उसको मारिफा लिया, चाहे आप उसको नकीरा लिया है, ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। एक आदमी को भी तो बुला सकते हो आप, एक आदमी को, सिर्फ एक आदमी की दावत तो क्या हो जाएगा तब? रजुलन हो जाएगा। अगर मैं ये कह दूं कि भाई ये अर्रजु, ये मफूल जो है वो नकीरा नहीं आ सकता है, वो मारिफा ही आएगा, मफूल जो है वो मारिफा ही आएगा, तो इसका मतलब कभी भी आप एक आदमी की दावत ही नहीं कर सकती, आपको किसी ख़ास आदमी की दावत करनी पड़ेगी, एक आम कोई भी आदमी की दावत नहीं कर सकती आप, तो ये दिक्कत हो जाती है, समझ रहे हो? मिसाल मिसाल के तौर पर मैं कहूँ कि भाई एक कि एक लड़के को बुलाओ, एक लड़के को बुला कर लाओ, या एक सेब उठा कर दो, मैं कोई चीज़ कहूँ कि उठाओ, क्या उठाओ, एक सेब, तो जाहिर सी बात है एक, मैं एक कह रहा हूँ ना, तो मफूल मुझे नकरा लाना पड़ जाएगा। तो फ़ाइल और मफूल में क्या है, बाउंडेशन नहीं है किसकी, मारिफा और नकिरा की। यहाँ पर देखिए वही वही मिसालें चारों। ज़राबा उस्ताजुन वलदन, मारा उस्ताद ने एक लड़के को, उस्ताद ने लड़के को मारा, उस्ताद ने एक लड़के को मारा, एक उस्ताद ने लड़के को मारा, ठीक है। इस तरह के चार जुमले लिख रहे हैं ना आप, ए इस तरह के आठ जुमले।
अपने पास से, ठीक है? ये लिख लोगे? उससे हाँ उससे उससे क्या हो जाएगा, आपको तर्जमा थोड़ा सा क्या हो जाएगा, एकदम दिमाग में बैठ जाएगा, मारिफ़ नकरा का, ठीक है?
जी
तो ये कर लेना। अरसला युरसिलु भेजने के मायने में आता है, हैं? अरसला आता है ना, अर, अरसला पता है भेजना, हाँ।
जी जी।
जी जी।
वजदा पता है, वजदा यजिदु पाना, हाँ।
पाना।
सका यसकी सका पिलाना, अमाता युमीतु मारना, कता काटना, अलजज़ारू, ये सब नहीं लिखे हुए मायने है ना।
पीना।
ये नए हैं तभी मुझे कल नहीं आ रहे थे।
हाँ ये अरसला युरसिलु भेजना, वजदा यजिदु पाना, तिफलुन तिफलुन बच्चा, सका, ये सब उसमें आ चुके हैं असल में, किसमें, कसस में है ये जो आप पढ़ रहे हैं ना, सका यसकी पिलाना है, अन्नासु लोग, अमाता, अमाता का मुजारे युमीतो मारना मौत देना, कताआ यक़ताउ काटना, अल जज़्ज़ारू किसको बोलते हैं, कसाई, कसाई जानते हो? हैं?
जी जी।
हाँ कसाई। दआ यदऊ बुलाना, अस्सदीक़, अस्सदीक़ दोस्त, ठीक है
यदु का मतलब इनवाइट करना है।
जी, इनवाइट करना, दावत उसी को तो बोलते हैं, दावत इसी से बना है, दआ यदऊ दावतन, इनवाइट, तो ये कर लेना,
जी।
दाई।
ठीक है। दाई भी इसी से बना है, इनवाइट करने वाला दाई, ठीक है, तो ये कर लेना। चलिए इतना काफ़ी होमवर्क है फिफ्टी सिक्स तक।